हेलो साथियों, नॉलेज ऑफ साइंस में आप सबका स्वागत है। जैसा कि आपको मालूम है, हम लगातार रोगों के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। पिछला जो हमारा लेक्चर था वो apple scab पे डेडिकेटेड था। आज का जो हमारा लेक्चर है वो powdery mildew of apple का है। इसमें हम चार चीज़ों को देखेंगे, इसके Introduction के बारे में, Symptom, Etiology और Disease Cycle के बारे में। रोग का नाम जैसा बताया पाउडरी मिल्ड्यू है। और वैसे एक पते की बात बताऊं तो ये एक रोग जो है फंगस से होने वाला रोग है, जिसका नाम पोडोस्फेरा ल्यूकोट्राइका है। यानी इसका जो काजल ऑर्गेनिज्म है पोडोस्फेरा ल्यूकोट्राइका है। वैसे तो ये कॉमन डिजीज है। कॉमन डिजीज जैसे हम लोगों में सर्दी जुकाम सामान्य हो जाता है, वैसा ही रोग इसको मान लो। मगर अगर ये कभी-कभी इतना सीरियस हो जाए कि हमारे फेफड़ों को जकड़ ले और हमें बहुत समस्या हो जाए, तो कई बार ऐसा इसमें होता है। ये ओकेजनली क्या है, बहुत सीरियस डिजीज अटैक करता है एप्पल के आर्चर्ड में। इसके अगर Symptom के बारे में हम समझें तो इस रोग के लक्षण आपको यंग शूट्स यानी यहाँ पे ब्लॉसम्स, यहाँ पे पत्तियाँ यानी ये वाला एरिया पूरा यहाँ आपको देखने को मिलेगा, और फल यहाँ पर। मगर जो मेन Symptom इस रोग के हैं वो आपको इस पत्तियों पे यानी पत्तियों पे और फलों पे देखने को मिलेगा। इसकी पत्तियों के निचले सतह पे शुरुआती जो सिम्टम्स हैं आपको white white to grey powdery masses आपको देखने को मिलेंगे न्यू लीव्स पे, यानी जो ये पत्तियां हैं इसके यहाँ पे निचले सतह पे आपको ये देखने को मिलेगा वाइट वाइट पाउडर के रूप में। बाद में ये क्या है, पाउडरी मास जो है पूरे प्लांट पार्ट्स को कवर कर लेता है, यानी जो फोलिएज जितना स्ट्रक्चर है उसको कवर कर लेता है। और लीफ मार्जिन इसमें यानी जो पत्तियां हैं, पत्तियों का ये जो मार्जिन है ये वाला एरिया, ये ये क्या होता है, कर्ली रिंकल्ड हो जाता है और छोटा हो जाता है और लॉन्गिट्यूडनली फोल्डेड होता है, यानी ये लंबाई में मुड़ा होगा। जैसे ये यहाँ पर पत्ती देखो, ये लंबाई में ये वाली जो पत्ती है ये लंबाई में मुड़ी है, तो इसी को बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनली फोल्डेड कंडीशन। आगे अगर इसके Symptom में हम देखें तो ब्लॉसम्स और फ्लावर पे जो इसके Symptom है उसके वजह से ये डार्मेंट कंडीशन में रहते हैं। डार्मेंट कंडीशन ऐसी कंडीशन जैसे मान लो कोई बीज है, सीड है, वो डायमंड कंडीशन में चला गया तो वो जम नहीं पाता है। उसी प्रकार से अगर इसका जो ब्लाजम है और फ्लावर है ये डायमंड कंडीशन में चला जाए तो क्या होगा, इसमें फ्रूट सेटिंग नहीं होगी। इसी वजह से इसमें ये जो डायमंड कंडीशन के जागने के वजह से इसमें फल नहीं बन पाता है कई बार। और जो फल है आपको, जो अफेक्टेड फल है उसमें आपको स्मॉल डिफॉर्म्ड, मतलब जो फल है वो छोटा और टेढ़ा मेढ़ा दिखने को मिलेगा और उसका जो सरफेस है वो खुरदुरा होगा और उस पे भी इस प्रकार की ये सफ़ेद सफ़ेद आपको धब्बे और धारियाँ देखने को मिलेगी। और सीवियर इन्फेक्टेड जो प्लांट होता है उसमें डिफोलिएशन होता है और जो प्लांट की ग्रोथ है वो कम रह जाती है, पौधा बौना रह जाता है इसके वजह से। आगे हम समझें इसके Etiology. Etiology में दो प्रकार की इसमें स्ट्रक्चर्स होती हैं, एक सेक्सुअल स्ट्रक्चर्स और एक एसेक्सुअल स्ट्रक्चर्स। तो यहाँ पर जो एसेक्सुअल स्टेज है या एसेक्सुअल स्ट्रक्चर है वो इंडिया के केस में फिट है, मगर जो सेक्सुअल स्टेज है ये इंडिया में नहीं पाई जाती है। तो एसेक्सुअल स्टेज में जो माइसीलियम है उसका सेप्टेड ब्राउन टू ग्रे होता है। माइसीलियम दोस्तों क्या होता है, जो फंगस होता है, फंगस के जो धागे होते हैं, धागे आपस में मिल मिल के माइसीलियम बनता है। तो माइसीलियम सेप्टेट होता है। सेप्टेट होने का मतलब ये है कि जो ये मान लो एक और ये एक, तो यहाँ पर इसमें पट पाए जाएंगे, तो इस कंडीशन को बोलते हैं सेप्टेशन। तो ये सेप्टेट होता है। माइसीलियम से कोनिडियोफोर बनता है और कोनिडियोफोर पे कोनिडिया देखने को मिलते हैं। कोनिडिया अंडाकार ओवेट होते हैं, हाईलाइन। कई बार आप लोगों ने किताब में पढ़ा होगा हाईलाइन हाईलाइन हाईलाइन, मगर कई बार समझ में नहीं आता है ये हाईलाइन क्या है। हाईलाइन का मतलब क्लियर विदाउट कलर, मतलब जैसे ड्रॉप होता है वाटर ड्रॉप, उसके एक तरफ से दूसरे तरफ आराम से देखा जा सकता है, उसी प्रकार का जो कंडीशन होता है, कलर होता है, उसको बोलते हैं हाईलाइन। ये चैन में बनता है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये सब चैन में बने हुए हैं, कोनिडिया चैन में बनते हैं और इसमें फाइब्रोजिन पाया जाता है। ये एक Obligate parasite है। Obligate parasite अगर के बारे में अगर ज़्यादा जानना चाहते हैं तो यहाँ कॉर्नर पे आई बटन होगा, वहाँ पर लिंक दिया रहेगा, वहाँ जाके क्लिक करके आप देख सकते हो कि obligate parasite, facultative parasite, obligate saprophyte, facultative saprophyte ये क्या होता है, सब आप देख सकते हो वहाँ पर लेक्चर ऑलरेडी पड़ा हुआ है।
सेक्सुअल स्टेज में ये जैसे पहले बताया कि इंडिया में जनरली नहीं पाया जाता है, और इसमें जो सेक्सुअल स्टेज होती है उसमें क्लिस्टोथीसियम बनता है। अब क्लिस्टोथीसियम जो है वो ग्लोबोज शेप का होता है, ब्राउन टू ब्लैक होता है कलर में, और एपिकल और बेसल एपेंडेजेस पाए जाते हैं। एपिकल यानी ये जो क्लिस्टोथीसिया है इसके ऊपर का ये वाला और इसके नीचे यहाँ पर देखो तो ये जो स्ट्रक्चर्स होती हैं, ऊपर वाली स्ट्रक्चर्स को बोलते हैं एपिकल स्ट्रक्चर्स और नीचे वाले को बेसल स्ट्रक्चर्स। तो इसमें एपिकल और बेसल एपेंडेजेस पाए जाते हैं। ये जो स्ट्रक्चर है इनको एपेंडेजेस बोलते हैं। और क्लिस्टोथीसियम में बनता है एस्कस, वो संख्या में एक होता है, और जो एस्कस के अंदर है वो एस्कोस्पोर हो बनते हैं, और ये संख्या में एस्कोस्पोर आठ होते हैं। ये भी हाईलाइन और सिंगल सेल्ड होता है। अब अगर अमेरिकन फाइटोपैथोलॉजिकल सोसाइटी की हम बात करें तो वहाँ पर ये जो क्लिस्टोथीसिया नाम का मीन क्लोज्ड नो Opening टाइप का स्ट्रक्चर जो गोल गोल पाया जाता है उसको हम लोग बोलते हैं वो फ्रूटिंग बॉडी होता है, जिसके अंदर एस्कस और एस्कोस्पोर बनते हैं, उसको क्लिस्टोथीसिया। आपने कई बार किताबों में भी पढ़ा होगा क्लिस्टोथीसिया, क्लिस्टोथीसिया, पेरीथीसिया, ये सब सुनने को मिलता है। मगर यहाँ पर इस केस में क्या है, अमेरिकन फाइटोपैथोलॉजिकल सोसाइटी बोलता है क्लिस्टोथीसिया जो है ये अप्रोप्रिएट वर्ड नहीं है इसको बोलने के लिए, तो उसने एक टर्म दिया केजमोथीसिया, यानी हम ये कह सकते हैं जो क्लिस्टोथीसिया है उसकी जगह पर केजमोथीसिया सही वर्ड है। ये चेज्म से लिया गया है, एक टर्म है अमेरिकन फाइटोपैथोलॉजिकल सोसाइटी के द्वारा। वो भी ये भी कहते हैं कि बहुत सी किताबों में आपको क्लिस्टोथीसिया देखने को मिलता है, मगर वास्तव में क्या इसको केजमोथीसिया बोलना चाहिए। आगे इसके Disease Cycle की बात करें तो फंगस जो है डार्मेंट माइसीलियम के रूप में रहता है। लेटरल और टर्मिनल जो एप्पल की बड्स हैं उसमें फ्लावर और फ्लावर के अलावा जो और पार्ट्स हैं प्लांट के उसमें रहता है। और ये क्या है, डार्मेंसी ब्रेक करता है और फंगल थ्रेड बनाता है। वहाँ क्या जो पहला प्राइमरी ये माइस जो माइसीलियम है, माइसीलियम के द्वारा जो हमारा इन्फेक्शन होगा उसको बोलते हैं प्राइमरी इन्फेक्शन। और यहाँ पर जो प्राइमरी इन्फेक्शन होता है वह माइसीलियम के द्वारा होता है। माइसीलियम से कोनिडिया कोनिडियो कोनिडियोफोर्स बनते हैं, कोनिडियोफोर्स में कोनिडिया बनते हैं जो हवा के द्वारा एक प्लांट से दूसरे प्लांट पे उड़ के जाते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, जो कोनिडिया है वो सेकेंडरी इनाकुलम है और कोनिडिया के द्वारा जो इन्फेक्शन होता है उसको हम सेकेंडरी इन्फेक्शन बोलते हैं। और कोनिडिया जर्मिनेट करता है और जर्मिनेट करने के बाद हाइफा बनाएगा जो एप्रोसेरिया में कन्वर्ट हो जाता है। अभी बताते हैं एप्रोसेरिया, एप्रीसोरिया और हास्टोरिया और ये पैक क्या होते हैं। एप्रोसोरिया जो है एक एंजाइम रिलीज करता है जो हास्टोरिया को अंदर इंसर्ट करने के लिए लाभदायक होता है। और जो सेकेंडरी स्पोर है वो एप्रिसोरिया, पेग, हास्टोरिया, कोनिडिया, ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स हैं। ये जब तक बनती रहेंगी जब तक होस्ट की अवेलेबिलिटी यानी ससेप्टेबल होस्ट उसको मिलता रहेगा, यानी जो सेकेंडरी स्पोर्स हैं इनको। अंत में क्या होगा, ये डार्मेंट माइसीलियम के रूप में उसी बर्ड और फ्लावर्स में डार्मेंट कंडीशन में रहेगा और ओवर विंटर करेगा। बहुत ज़्यादा ठंडक रहेगा तभी ये सर्वाइव नहीं कर पाता है, उस कंडीशन में ये डेड हो जाता है। माइसीलियम बताया प्राइमरी इनाकुलम होता है और कोनिडिया सेकेंडरी इनाकुलम होता है। अब हम समझते हैं, हमने बात की एप्रिसोरिया, हास्टोरिया और पेग। तो ये यहाँ पर जो स्ट्रक्चर देख रहे हो ये फंगा, फंगल स्ट्रक्चर है। यहाँ पर ये जो हल्का उभरा हुआ पोर्शन ये आप देख रहे हो, यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है इसको बोलते हैं एप्रिसोरिया। और जहाँ पर ये लाल लाल ऊपर स्ट्रक्चर आपको दिखाई ये दे रहा है, ये वाला ये स्ट्रक्चर, यहाँ पर ये जो काला स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहा है बीच में, इसको बोलते हैं हास्टोरिया। वास्तव में जो पैथोजन है इसी से अपना न्यूट्रिशन लेता है और इसी से अपना जीवन यापन करता है। इसमें हमने बात की जो हमारा माइसीलियम है वो लेटरल बड में डार्मेंट कंडीशन में पड़ा रहता है। वहाँ से क्या होता है, ये प्राइमरी इन्फेक्शन करता है और प्राइमरी, प्राइमरी इन्फेक्शन से जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स बनती हैं, यहाँ पर देख सकते हो ये आपको कोनिडियोफोर और कोनिडिया आराम से दिखाई दे रही हैं। यही कोनिडिया और कोनी, कोनिडियोफोर्स मिलके ये जो फल है इसको भी इन्फेक्ट करते हैं, फल को इन्फेक्ट करते हैं। और यहाँ से फिर ये क्या है, लीफ को इन्फेक्ट करते हैं। लीफ को इन्फेक्ट करने के बाद फिर ये जो बड है इसकी, इस बड में फिर आके लेटरल बड और जो अदर पार्ट्स हैं उसमें ये माइसीलियम फिक्स हो जाता है। अगर जहाँ पर ये केजमोथीसिया की बात होती है वहाँ पर ये केजमोथीसिया बनेगा, केजमोथीसिया में एस्कस बनेंगे, एस्कस में एस्कोस्पोर बनते हैं और फिर उस प्रकार से साइकिल चलती है। तो ये सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों प्रकार की अलग-अलग साइकिल्स चलती हैं। ये एप्पल का आर्चर्ड है और कई बार ये जनरली कहीं इधर लग गया, कहीं इधर लग गया, कई बार क्या है खतरनाक कंडीशन लेके पूरा आर्चर्ड को बर्बाद कर देता है। उम्मीद है आपको हमारा काम अच्छा लगा होगा, ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। Thank you, thank you very much.